हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांशु, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो चलिए फटाफट से बात करते हैं bitcoin एंड अल्टकॉइन के बारे में एंड देखते हैं आज की मेजर न्यूज़ेस को कि आखिरकार ये bitcoin पंप क्यों हुआ है और आगे bitcoin में क्या यहाँ पे हो सकता है। तो जैसे कि हम लोगों ने लास्ट टाइम बात करी थी bitcoin के अंदर, जहाँ पे कि आप क्लियर कट देख पाएंगे कि अभी भी हम इस वैच के अंदर ही यहाँ पे रन हो रहे हैं और कहीं ना कहीं हमने एक्सपेक्टेशन ये करी थी कि market जो है वो नीचे 26,500 तक आ सकता है। अभी ये जो कल का पंप आया है market के अंदर, ये सिर्फ आप कह सकते हो कि एक news की वजह से था या फिर market के अंदर थोड़े से बाइंग ऑर्डर्स हमें ज़्यादा देखने को मिले हैं, लेकिन market अभी भी अपना एक जोन के अंदर ही चल रहा है और market स्टिल बियरिश है। यहाँ पे अभी हमें कोई भी बुलिश सिम्टम market के अंदर देखने को नहीं मिले। अब इस पंप की वजह लोग, बहुत सारे लोग ये भी बता रहे हैं कि जो माइकल सेलर है बेसिकली वो अब यहाँ पे प्लान कर रहे हैं कि अपने 750 मिलियन के जो स्टॉक्स हैं उनको सेल करेंगे और यहाँ पे bitcoin को खरीदेंगे। इवन that Michael Saylor ने ये भी बताया है कि उन्होंने यहाँ पर अभी एडिशनली 467 BTC 14.4 million के यहाँ पे खरीदे हैं। तो अब इनके पास जो टोटल टोटल वैल्यू यहाँ पे बन गई है वो बन गई है one lakh fifty two thousand eight hundred B T C के आसपास में, जो कि इनकी कंपनी अब यहाँ पे होल्ड करती है। और इसी की वजह से थोड़ा सा market के अंदर हमें एक बुलिश सेंटीमेंट देखने को मिला है। लेकिन हमने हर बार ये देखा है कि जब जब माइकल सेलर ने कुछ bitcoin बाई करें थोड़ा बहुत पंप आता है और उसके बाद वापस करेक्शन स्टार्ट हो जाता है। एंड इवेंचुअली अभी भी बात करें तो market अभी भी डाउन trend में है, तो अभी जो हमारा डायरेक्शन है वो हम डाउन की तरफ ही देख रहे हैं। एक बार ये डाउन trend का करेक्शन एंड हो जाए then market जब ब्रेक स्टार्ट करेगा तब वापस से हम market के अंदर बुलिश यहाँ पे हो सकते हैं। इसी के तौर पे अगर हम लोग बात करते हैं bitcoin के सीएमई गैप के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पर तो अभी कोई भी सीएमई गैप नहीं है, ऊपर ही है। तो एक बार अगर ये कवर होता है then market आपकी फिर 34,800 की गैप को कवर करने के लिए जा सकता है। नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग bitcoin की डोमिनेंस के बारे में। डोमिनेंस में हल्का सा बाउंस हमें देखने को मिला है, बट ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है। और अभी भी आप देखें तो यहाँ पर एक पैटर्न हमें बनता हुआ मिल रहा है जो कि बियरिश फ्लैग की तरह एक्ट कर रहा है। अभी किस तरह ब्रेक होता है ये हमें देखना होगा, बट अभी के अकॉर्डिंग हमारे पास जो सपोर्ट लाइन है वो 47.8 के आसपास यहाँ पर देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट अब बात करते हैं हम लोग अल्टकॉइन की डोमिनेंस के बारे में। अल्टकॉइन की डोमिनेंस स्टिल रेजिस्टेंस में, यानी कि आज भी हमें थोड़ा सा करेक्शन अल्टकॉइन बीटीसी पेयर के अंदर देखने को यहाँ पे मिले हैं। और इसमें बेसिकली यहाँ पे थोड़ी गैप्स हैं, अब ये गैप फिल करके वापस market अगर नीचे आता है तो bitcoin की डोमिनेंस थोड़ी सी हाई हो सकती है, जिसमें कि bitcoin थर्टी फोर्टी मतलब परसेंट तो नहीं बोलूँगा पर थोड़ा सा वैल्यू अप करेगा, तो यहाँ पे अल्टकॉइन को इशू हो सकता है। तो अल्टकॉइन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि एटलीस्ट इस जोन को ब्रेक करें। इस जोन को अगर अल्टकॉइन यहाँ पे ब्रेक कर लेते हैं then फिर अल्टकॉइन के पास एक मेजर जोन आएगा 11.9 से 12% का, और market में अगर जो अल्टकॉइन की डोमिनेंस है वो इसके ऊपर आती है तो आपको थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम अल्टकॉइन में देखने को मिल सकता है। बट अभी के लिए जो रेजिस्टेंस है वो लगभग 10.3 के आसपास हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट पे बात करते हैं इथेरियम के बारे में। इथेरियम के अंदर भी जो करेक्शन है वो कंटिन्यू हमें देखने को मिला है। वही जो पंप है, क्योंकि bitcoin में थोड़ा सा पंप आता है तो सभी क्रिप्टो करेंसी जो डॉलर पेयर में वो थोड़ा बहुत उसके साथ मोमेंटम शिफ्ट कर लेती हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें तो अभी भी इथीरियम जो है खासतौर पे वो कहीं ना कहीं थोड़ा पंप करा और यहाँ पे हम बात करें तो एक सपोर्ट की तरह मार्केट इसको एक्ट कर रहा है ताकि अगर मार्केट नीचे की तरफ गिरे तो लगभग 1500 के आसपास हम एक्सपेक्ट करेंगे, 1500 डॉलर के आसपास में, यहाँ से कि मार्केट में कोई ना कोई रिवर्सल हो। और अगर इसी तरह हम इसके सीएमई गैप की भी बात करें तो हमें जो सीएमई गैप यहाँ पे देखने को मिल रही है इथेरियम में, अगर मैं यहाँ पे कुछ लाइंस के थ्रू इसको ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो ये लगभग लगभग हमें देखने को मिल रही है 1433 से 1526, यानी कोई 1500 डॉलर के करीबन करीबन। तो यहाँ तक कि अभी हम चांसेस मार्केट में लेके चल सकते हैं कि सीएमई गैप नज़दीक वाली थोड़ी सी फिल हो सकती है। नेक्स्ट अब बात करते हैं लाइटकॉइन के बारे में। लाइटकॉइन की halving है और आई थिंक अभी यार कुछ ही टाइम बचा होगा। अगर मैं इसकी देखूँ तो सिर्फ सेवन मिनट्स का टाइम बचा है, यानी कि जब ये वीडियो में रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ऑलमोस्ट लाइटकॉइन की halving होने वाली है। तो वीडियो रिकॉर्ड करते करते इसके ऊपर भी वापस आते हैं हम लोग। बट अभी अगर बात करें तो halving के पहले हम लोगों को डंप देखने को मिल रहा है और ये करेक्शन अभी कंटिन्यू हो सकता है, जिसमें जो अभी हमारे पास पहले लेवल थे अराउंड 75 टू 82, तो ये वाले लेवल्स पे ही हम फोकस करेंगे। और ये लेवल्स हमने तभी से पता रखे हैं जब कम से कम 97 के आसपास लाइटकॉइन आपका ट्रेड कर रहा था। तो आप इसको buy the sell, buy the rumour and sell the news वाला काम कर सकते हैं, क्योंकि halving होने के बाद मेजर रन तो हमें देखने को मिलेगा ही मिलेगा लाइटकॉइन के अंदर, पर उसमें टाइम लगेगा क्योंकि अभी इसकी halving है, फिर bitcoin की halving होगी और उसके बाद जाके हम एक मेजर रन एक्सपेक्ट कर सकते हैं सभी क्रिप्टो करेंसी के अंदर। उससे पहले शॉर्ट टर्म रन अगर आते भी हैं तो मार्केट में लाइटकॉइन हम लोगों के लिए टू थर्टी टू सेवेंटी के आसपास का टारगेट यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट पे बात करते हैं बीएनबी के बारे में। तो बीएनबी में अगर आप ध्यान से देखें तो अभी भी मार्केट ने थोड़ा पंप लिया, जो रेजिस्टेंस जिसको कल मैंने आपको बताया था उसके ऊपर है, मतलब रेजिस्टेंस अभी भी ऊपर है, तो यहाँ से रिजेक्शन स्टिल बन सकता है। एंड अभी जो आपका लेवल है वो है ट्वेंटी टू थर्टी वन का, इसके नीचे अगर मार्केट गिरेगा तो हम लोग टू जीरो एट से लेकर वन एटी के बीच में यहाँ पे जा सकते हैं। नेक्स्ट पे बात करते हैं एक्सआरपी के बारे में। तो एक्सआरपी में भी अभी करेक्शन चल ही रहा है और जो एजम्पशन या जो बेसिस हमने लिए थे पॉइंट फिफ्टी सिक्स के आसपास के, वहीं का हम लोग वेट कर रहे हैं। इसके बाद देखते हैं कि मार्केट यहाँ पे कैसे टाउन टर्न अराउंड यहाँ पे कर पाता है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे डॉट के बारे में। डॉट में भी जो पैटर्न था वो कल ब्रेक हो चुका था और हमें रिट्रेसमेंट चाहिए था, जो कि कल के थोड़े से एक छोटे से पंप ने इसको दे दिया है। एंड अब यहाँ पे क्योंकि प्राइसेस के अंदर हमें वापस गिरावट देखने को मिल रही है, तो एक बार अगर ये डेली क्लोजिंग हो जाती है अच्छे से तो लगभग हम 4.4, 4.5 के आसपास का एक डाउनवर्ड मोमेंटम यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं नियो के बारे में। तो नियो में भी अभी सिमिलर चीज़ चल रही है। यहाँ पर भी आप देखोगे तो इसका एक सपोर्टिव जोन है, ये वाला जो बना है इसका ब्रेकआउट मतलब ब्रेकडाउन अगर हमें कल तक मिलता है, कल या परसों तक, तो मार्केट वही थोड़ा सा करेक्शन नीचे की तरफ करके बाउंस बैक यहाँ पे कर सकता है। तो आपको नियो पे भी थोड़ा सा सस्ता price यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं कार्डेनो के बारे में। कार्डेनो भी अभी करेक्शन के अंदर ही है। कल के पंप के बाद थोड़ा सा इसने बचा लिया अपने आपको, ज़्यादा मतलब इस वाले सपोर्ट जो लोकल सपोर्ट है इसको थोड़ा सा ऊपर रख पाया, बट प्राइजेस स्टिल डिक्लाइन कर रहे हैं। तो अगर कल की कैंडल हमें point twenty nine, point two nine four four के नीचे कैंडल डेली कैंडल क्लोज होती हुई मिलती है तो प्राइजेस स्टिल बियरिश यहाँ पे रहने वाले हैं। चेन लिंक की बात करें, करेक्शन स्टिल है, बेस अभी सेवन डॉलर के आसपास है, सेवन सिक्स पॉइंट फोर सेवन, तो यही अभी रहने वाला है। मैटिक की बात करते हैं तो मैटिक ने थोड़ा सा कल एक अच्छा काम किया कि थोड़ा सा इसने बचा लिया, वही मैं आपको बोल रहा था ना, इसके नीचे गया तो फिर हमें थोड़ी दिक्कत हो सकती है, हालांकि बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। इसके नीचे अगर हम एक और सपोर्ट की भी बात करें तो मेजर सपोर्ट हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा पॉइंट फिफ्टी नाइन से पॉइंट सिक्सटी के आसपास में। ये वो जोन है जो कि आपको एक सपोर्ट दे सकता है। इसका मतलब अगर इसके नीचे क्लोजिंग होती है पॉइंट सिक्सटी सिक्स के तो यहाँ पर भी हमें एक सेकंड बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, लेकिन इसका पता हमें तभी पड़ पाएगा जब एटलीस्ट डेली क्लोजिंग हमें पॉइंट सिक्स फाइव के नीचे यहाँ पे होती हुई मिले, यानी कि प्रीवियस कैंडल के लो के नीचे। क्योंकि अगर यहाँ से कोई बाउंस आता है तो फिर हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं, नहीं तो फिर अभी market जो है वो इसी तरह स्टेबल रह सकता है या फिर नीचे की तरफ थोड़ा यहाँ पे गिर सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं माना के बारे में। माना का ऑलरेडी ट्रायंगल कल ब्रेक हुआ था, आज उसका रिट्रेसमेंट भी हमें देखने को मिल गया। market करेक्शन जोन की तरफ ये पॉइंट थ्री से पॉइंट ट्वेंटी एट अभी भी एक्सपेक्ट करके हम चल रहे हैं। नेक्स्ट बात करते हैं सेंट के बारे में। सेंट और माना का लगभग सेम सा चार्ट है, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो अभी हमारा टारगेट पॉइंट थर्टी सेवन के आसपास यहाँ पे रहने वाला है। डी एक्स वाई की बात करें तो डी एक्स वाई बढ़ रहा है, जैसे कि हम लोगों ने पहले से prediction की हुई थी। अगर आप आज की कैंडल देखोगे तो यार बहुत बड़ी सी हमें देखने को मिली है और ये अपने रेजिस्टेंस जोन तक यहाँ पे जा सकता है। इसके बाद ही कोई ना कोई रिजेक्शन हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे, तो एक बार वहाँ तक जाए फिर देखते हैं कि क्या मोमेंटम रहता है, क्या उसको कंटिन्यू करेगा या फिर market स्टिल रिजेक्शन यहाँ पे करने वाला है। अब जो लोग इसमें पैटर्न यहाँ पे यूज़ कर रहे होंगे माइट भी उनके लिए यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें चेंज हो जाएँ, क्योंकि अगर आप पैटर्न्स को यहाँ पे देखने की कोशिश करें तो आप ओके ओके सिमिलर सा ये ये देख सकते हो, जो ये चैनल है इसका भी टकराव यहीं आ रहा है, मतलब जो चीज़ हम लोगों ने पहले से ड्रॉ कर रखी थी market लगभग लगभग उसी को यहाँ पे टेस्ट करने की कोशिश कर रहा है। और टोटल crypto market की बात करें तो रेजिस्टेंस से रिजेक्शन आया है, तो यहाँ पर भी market है और इसके साथ ही जो सपोर्टिव जोन है करंट वाला वो ये है लेटेस्ट, यानी 1.1 ट्रिलियन के नीचे अगर कोई भी क्लोजिंग आती है तो market में थोड़ा सा करेक्शन हो सकता है। एंड मार्केट कैप के अकॉर्डिंग बात करें तो 10 टू 15 परसेंट का करेक्शन हम एक्सपेक्ट करके चलने वाले हैं। अल्ट कॉइन के हिसाब से बात करें तो यहाँ पर ये भी नॉर्मल चल रहा है, और अगर मेजरली अल्ट कॉइन के बारे में बात करें तो इसमें भी अभी करेक्शन है जो थोड़ा बहुत प्राइसेस नीचे डाउन कर सकता है, जिसमें हम एट टू टेन परसेंट वही करेक्शन जो bitcoin के अंदर या बाकी market में देख रहे हैं वो एक्सपेक्ट करेंगे। उसके बाद अगर कोई बाउंस बैक आता है then हम लोगों के लिए four forty six billion dollar का मार्क इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाला है। चलिए इसके साथ बात करते हैं सबसे पहले हम न्यूज़ेस के बारे में। तो सबसे पहले news निकल के आ रही है इंडिया की तरफ से। इंडिया बेसिकली आपको पता होगा g20 के अंदर प्रेसिडेंसी यहाँ पे रख रहा है, मतलब इस बार वही सारे चीज़ों को यहाँ पे देख रहा है। तो यहाँ पे एक रोड मैप तैयार किया गया है जिसमें आप ये वाला देख सकते हो प्रेसिडेंसी नोट है, इनपुट रोड मैप है, जिसमें कि ग्लोबल framework बनाए जा रहे हैं क्रिप्टो असेट को लेकर, जहाँ पे कि बहुत सारे अलग अलग फर्म्स जैसे कि I am F, F S B, ये सब मिलके इसको कहीं ना कहीं रेगुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं पूरे ग्लोबल नेटवर्क के तौर पे। आप चाहो तो ये पूरा की पूरा आर्टिकल यहाँ पे देख सकते हो। और इसी के तौर पे यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंडिया के अंदर I think ये अगस्त के अंदर यहाँ पे होने वाला है, क्योंकि ये framework जुलाई के अंदर बनाए गए हैं और इन्हीं framework के थ्रू यहाँ पे बात करी जाएगी कि कैसे क्रिप्टो और स्टेबल कॉइन को गाइडलाइंस के थ्रू यहाँ पे रेगुलेट यहाँ पे किया जा सके। बाकी देखते हैं कि इसमें क्या निकल के आता है। तो अगस्त का महीना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होगा एंड क्योंकि इसमें कोई पॉजिटिवनेस तो हमें इतनी ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि सरकार इसको बहुत ज़्यादा स्क्वीज और कंट्रोल करना चाहेंगी, तो उस पर भी हम लोगों को थोड़ा सा ध्यान यहाँ पे देना होगा। इसी के तौर पे बात करते हैं हम लोग तो सीजी बेसिकली अपना जो बिजनेस है वो शट डाउन कर रहे हैं।
Uh, कह सकते हैं कि हम लोग यूएसए में, क्योंकि इनकी जो यूएसए वाली ब्रांच है बाइनेंस डॉट यूएसए, वहाँ पे बेसिकली ये देखा जा रहा है कि जितने भी इनके वोटर्स थे उन्होंने इसी चीज़ में वोट किया है कि आप कंपनी को लिक्विडेट कर दो। और यहाँ पे अभी तो फिलहाल में कोई डिसीजन नहीं आ पाया, लेकिन मेजोरिटी चांसेस यही बन रहे हैं कि अपनी कंपनी को वहाँ पे क्लोज करेंगे और कहीं ना कहीं आगे जो इनका ग्लोबल मार्केट है, मतलब बाइनेंस ग्लोबल है, उसको बेसिकली ये रन करेंगे बढ़िया तरीके से। और अभी शायद जापान में भी ये नया एक्सचेंज खोल रहे हैं अपना, जहाँ पे कि थर्टी फोर क्रिप्टो करेंसी के साथ ये लिस्टिंग यहाँ पे करने वाले हैं। रॉबर्ट कियोसाकी फिर से न्यूज़ के अंदर हमें आते हुए देखें, क्योंकि इनका कहना है कि यूएस इकोनॉमी अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है और कहीं ना कहीं अमेरिका यहाँ पे एक तरीके से ब्रोक हो गया है। तो इंपॉर्टेंट ये है कि आप लोग bitcoin, गोल्ड, सिल्वर के अंदर यहाँ पे जाओ, क्योंकि इनका सिंपल सा कहना है कि अभी आपको स्टॉक मार्केट भले ही ऊपर जाता हुआ मिल रहा है, लेकिन जो जो बिडन है उनका बेसिकली ये था कि उन्होंने जो डेप्ट सीलिंग बढ़ाई है उसकी वजह से सारी चीज़ें हुई हैं। यानी कि अमेरिका के पास सिर्फ और सिर्फ अप्रैल तक के पैसे थे अपने लोन को पे करने के, लेकिन खुद की घर खुद का मशीन तो छापो जितना मन करे, और यही चीज़ यहाँ पे करके इन्होंने डेप्ट सीलिंग को बढ़ाया, जिसके बाद से जो स्टॉक मार्केट से वो अप हो रहे हैं क्योंकि मार्केट में पैसा फ्लो हो रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर बात करी जाए तो अमेरिका अंदर से ब्रोक हो चुका है क्योंकि इनका कर्जा बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ गया है। तो इनका कहना है कि आप अभी गोल्ड, सिल्वर और bitcoin ये तीन असेट प्रीफर कर सकते हो। और देखा भी गया कि गोल्ड, सिल्वर बेसिकली हम सभी लोग बहुत लंबे टाइम से भी यूज़ करते आ रहे हैं, जो कि अपनी वैल्यू को सस्टेन रखते हैं। एंड bitcoin कहीं ना कहीं गोल्ड और सिल्वर को भी आउट परफॉर्म कर रहा है, तो bitcoin कहीं ना कहीं हमें डिजिटल एरा का गोल्ड यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसी के साथ बात करें तो गाला गेम्स ने आज एक अपडेट यहाँ पे डाली हुई है कि कुछ बड़ा यहाँ पे आने वाला है। I don't think कि क्या बड़ा होगा, क्या चीज़ें होंगी, बट समथिंग बिग है और थोड़ी हवा वाली बातें रहती हैं। और बियर मार्केट में अगर आप कुछ बड़ा भी ला रहे हो ना तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन कर पाना, मतलब देखो बियर मार्केट वैसा नहीं है, लेकिन अल्ट्स के लिए अभी बुल मार्केट एकदम परफेक्टली चालू नहीं हुआ है, तो वो चीज़ यहाँ पे रहेंगी। लास्ट टाइम जो हमारी prediction थी वो बहुत हद तक परफेक्ट गई है, तो इसको फिलहाल में मैं हाइड यहाँ पे कर देता हूँ। अभी के हिसाब से बात करें तो अभी भी आप देखोगे तो करेक्शन का टाइम यहाँ पे लग ही रहा है, यहाँ पे कुछ ज़्यादा चीज़ें सुधरी नहीं है। अगर कुछ अनाउंसमेंट आती भी है तो मार्केट थोड़ा बहुत यहाँ तक रिप्लेनिश कर सकता है, उसके बाद हम लोगों को मार्केट में एक करेक्शन देखते हुए मार्केट के अंदर वापस एक जंप ऑफ देखने को मिल सकता है। अब ये जो करेक्शन है इसको बेसिकली मैं यहाँ पर लाइक दिस इस तरीके के पैटर्न जो कि फॉलिंग वेज बना सकता है, इस तरह से एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ। देखो बनने को कुछ भी बन सकता है, बट अभी की जो price एक्शन है और जो मेरा price एक्शन यहाँ पे दिखा रहा है उसके अकॉर्डिंग तो ये चीज़ें बन सकती हैं और इसके बाद ही हमें कोई ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। हालांकि आपको एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि अगर मार्केट यहाँ पर इसके अपर जोन्स को ब्रेक कर देता है, जो माइट भी हम लोगों को इस जोन के ऊपर ही देखने को मिलेगा, तो मार्केट थोड़ा बुलिश हो सकता है। बट मैं थोड़ा सा इसको ऑब्जर्व करना पसंद करूंगा ताकि एक बार news आ जाए उसके आपसे क्या रिएक्शन होता है, फिर हम अपनी एंट्रीज को प्लान गाला के अंदर यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज के सारे के सारे टोकन्स एंड सारी न्यूज़ेस। अब आते हैं वापस लाइटकॉइन की halving के ऊपर। फाइनली लगभग लगभग halving आई थिंक हो गई है, क्योंकि देखो माइनस में सारी चीज़ें चली गई हैं, सात मिनट के ऊपर तो हो ही गया होगा। तो मैं एक बार इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। ओके, साइट ही यहाँ पे गायब कर दी इन्होंने। चलो एक बार फिर से करते हैं। आई थिंक halving हो गई है इसकी। एक बार हम्म, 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 नहीं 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 चल रहा है, एरर ही दे रहा है। चलो हम लोग यहाँ पे डालते हैं litecoin halving.
जो दूसरी वेबसाइट है वो देख लेते हैं कि कौन सी वेबसाइट चल रही है। आई थिंक एक बार नाइस सर्च पे देख लेते हैं कि यहाँ पे जो काउंटडाउन है वो क्या है। बट आई थिंक लाइटकॉइन की halving हो गई है। हाँ, डन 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 भाई, कंप्लीट कंप्लीट हो गई लाइटकॉइन की halving कंप्लीट हो गई। फाइनली लाइटकॉइन की halving कंप्लीट हमें देखने को मिली। और इसमें अगर बात करें तो आई थिंक अब इसके वो भी कम हो गए हैं पास्ट इवेंट्स में भी अगर आप देखोगे तो फाइनली हो गई यार। <laughs> तो इनिशियल ब्लॉक 50 का था, उसके बाद फिर कम होते होते आया है और अभी के ब्लॉक रिवॉर्ड के हिसाब से आई थिंक 6.25 LTC मिलेंगे और ये टू वन फोर्टी टू तक चलने वाली है halving. तो हर चार साल में मजे ले सकते हैं halving के। फाइनली halving हो गई तो लाइटकॉइन वालों खुश हो जाओ, लाइटकॉइन होल्ड कर रखें, थोड़ा सा शायद छः आठ महीने का और इंतज़ार रहेगा, देन उसके बाद लाइटकॉइन थोड़ा पंप तो दे ही देगा, तो प्रॉफिट बुक कर लेना। बाकी तो चलो यार, पहली ऐसी halving है जिसको मैं रिकॉर्ड कर पाया हूँ, अलग लेवल की खुशी है। देखते हैं bitcoin की halving है अगले साल, उसको भी रिकॉर्ड करेंगे, हो सकेगा तो लाइव करूँगा। ये तो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था बाकी सारी चीज़ों की, तो ये सारी चीज़ें हो पाई हैं। एंड इसका price पे क्या इफेक्ट पड़ा है जरा फटाफट से देख लेते हैं। price में कुछ चेंजेस हुए हैं क्या इस टाइम पे? तो नहीं यार, अभी भी price रेडिश थोड़ा सा घूम रहा है, तो आई थिंक ये थोड़ा करेक्शन कर सकता है। एक बार नीचे आ जाए फिर देखते हैं कि हमें कहाँ से क्या एंट्री मिल पाती है। बट आप सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन, लाइटकॉइन की halving फाइनली हो गई। अब ये मौका अगले चार साल बाद ही मिलेगा। आई होप दोस्तों आप सभी को यहाँ पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत चाहे शेयर करें ताकि वो लोग भी crypto market से अपडेटेड रह सके। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर, तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर, ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पर पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.